Welcome to the Gurukulprep Daily Podcast in Hindi on 17th July. Update एक महत्वपूर्ण दिन। विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस 17 जुलाई। विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस या अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय दिवस हर साल 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय की मजबूत प्रणाली को पहचानने और पीड़ितों के अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय के अनुसार 17 जुलाई अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय का दिन है। यह 17 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे को रोम संविधि को अपनाने की वर्षगांठ का प्रतीक है। आईसीसी की संस्थापक संधि जो लोगों को नरसंहार, मानवता के खिलाफ अपराध, युद्ध अपराधों और आक्रामकता के अपराध से बचाने का प्रयास करती है। अपडेट दो पुरस्कार। ओडिशा के मुख्यमंत्री ने International Sand Sculpture Championship में स्वर्ण पदक जीतने के लिए Sudarsan Pattnaik को सम्मानित किया। मुख्यमंत्री कार्यालय ने कहा कि ओडिशा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी ने उनके आवास पर रूस के सेंट Petersburg में आयोजित International Sand Sculpture Championship में स्वर्ण पदक के साथ गोल्डन सैंड मास्टर पुरस्कार जीतने के लिए भुवनेश्वर में sand artist Sudarsan Pattnaik को सम्मानित किया। सेंट Petersburg में अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में Sudarsan Pattnaik ने महाप्रभु जगन्नाथ और उनके महान भक्त बलराम दास की रेत की कलाकृति बनाई। पटनायक ने भगवान जगन्नाथ और उनके भक्त चौदहवीं शताब्दी के कवि बलराम दास को ले जाने वाले रेत रथ रथ का बारह फुट का चित्रण बनाया। अपडेट तीन अंतर्राष्ट्रीय। KP Sharma Oli बने नेपाल के नए प्रधानमंत्री। नेपाल में राजनीतिक स्थिरता प्रदान करने की चुनौती का सामना कर रही नई गठबंधन सरकार का नेतृत्व करने के लिए KP Sharma Oli को तीसरी बार नेपाल का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। KP Sharma Oli बहत्तर ने पुष्प कमल दहल प्रचंड का स्थान लिया है, जो प्रतिनिधि सभा में विश्वास मत हार गए थे, जिसके बाद संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर दो के तहत नई सरकार की प्रक्रिया का गठन हुआ। राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल ने KP Sharma Oli को Communist Party of Nepal Unified मार्क्सवादी लेनिनवादी सीपीएनयूएमएल नेपाली कांग्रेस एनसी गठबंधन का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया। अपडेट चार विविध। Thomas Muller ने अंतर्राष्ट्रीय football से लिया संन्यास। बायर्न म्यूनिख के फॉरवर्ड जर्मनी के Thomas Muller ने यूरोपीय चैंपियनशिप से बाहर होने के बाद अपने चौदह साल के अंतर्राष्ट्रीय करियर को अलविदा कह दिया है।
चौंतीस वर्षीय ने अपने आठवें और आखिरी टूर्नामेंट में 5 जुलाई को स्पेन के खिलाफ जर्मनी की दो से एक की क्वार्टर फाइनल हार में भाग लिया, जहां उन्हें 80वें मिनट में एक विकल्प के रूप में लाया गया था। मुलर ने जर्मनी को 2014 विश्व कप जीतने में मदद की और 131 मैच और 45 गोल के साथ राष्ट्रीय टीम के लिए तीसरा सबसे अधिक प्रदर्शन किया। उन्होंने 2010 विश्व कप के दौरान गोल्डन बूट और यंग प्लेयर अवार्ड भी जीता, जब जर्मनी तीसरे स्थान पर रहा। अपडेट पाँच राष्ट्रीय अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान ने Saushrutam 2024 फीट की सफलतापूर्वक मेजबानी की। अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान एआईआईए ने नई दिल्ली में Sushruta Jayanti 2024 के उत्सव को चिन्हित करते हुए अपनी दूसरी राष्ट्रीय संगोष्ठी Saushrutam शल्य संगोष्ठी का सफलतापूर्वक समापन किया। 13 जुलाई से शुरू हुए तीन दिवसीय कार्यक्रम में सुश्रुत को सम्मानित किया गया, जिन्हें व्यापक रूप से सर्जरी का जनक माना जाता है। इस कार्यक्रम का एक मुख्य आकर्षण 25 जटिल सर्जिकल प्रक्रियाओं का लाइव प्रदर्शन था, जो प्रतिभागियों को प्रसिद्ध सर्जनों से देखने और सीखने का एक अनूठा अवसर प्रदान करता है। फिस्टुलाइनेनो, बवासीर और पित्ताशय की पथरी आदि के रोगियों पर वाफ्ट, लेप्रोस्कोपी तथा लेजर जैसी नई तकनीकों तथा पारंपरिक शल्य विधियों का उपयोग करके ऑपरेशन किए गए। अपडेट छह रैंक और रिपोर्ट। 100 मिलियन फॉलोअर्स के साथ एक्स पर सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले global leader बने पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर 100 मिलियन फॉलोअर्स को पार करके एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। इस उल्लेखनीय वृद्धि में पिछले तीन वर्षों में लगभग 30 मिलियन फॉलोअर्स की वृद्धि शामिल है। प्रधानमंत्री मोदी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन सहित दुनिया के अन्य नेताओं से बहुत आगे हैं, जिनके अड़तीस एक मिलियन फॉलोअर्स हैं। मोदी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में कहा कि वह इस जीवंत माध्यम में आकर खुश हैं और चर्चा, बहस, अंतर्दृष्टि, लोगों के आशीर्वाद, रचनात्मक आलोचना और अन्य चीजों का आनंद लेते हैं। अपडेट सात योजनाएं और समितियां। हिमाचल मंत्रिमंडल ने घरेलू उपयोगकर्ताओं के लिए शून्य बिजली बिल के प्रावधानों को युक्तिसंगत बनाने की योजना को मंजूरी दी।
हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल ने एक परिवार एक मीटर सब्सिडी को सीमित करके और राशन कार्डों के साथ बिजली कनेक्शन को इंटरलिंक करके घरेलू उपभोक्ताओं के लिए शून्य बिजली बिलों के प्रावधानों को तर्कसंगत बनाने के लिए अपनी मंजूरी दे दी। इससे पहले हिमाचल प्रदेश में प्रति माह 125 यूनिट तक बिजली बिल मुफ्त था। मंत्रिमंडल ने कांगड़ा हवाई अड्डे के विस्तार से प्रभावित परिवारों को भूमि अधिग्रहण और मुआवजे की घोषणा को भी मंजूरी दे दी है। ऊना जिले के हरोली विधानसभा क्षेत्र में बल्क ड्रग पार्क के निर्माण के लिए पूंजीगत लागत का राज्य हिस्सा प्रदान करने का निर्णय लिया गया और इसके टेंडर को आमंत्रित करने की मंजूरी दी गई। अपडेट आठ खेल। Argentina ने लगातार दूसरा Copa America खिताब जीता। लुटारो मार्टिनेज के 111वें मिनट में किए गए गोल की मदद से Argentina ने अमेरिका के मियामी के हार्ड रॉक स्टेडियम में Colombia को एक से शून्य से हराकर 2024 Copa America का खिताब जीत लिया। यह दक्षिण अमेरिका की प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में Argentina का सोलहवां खिताब है और उन्होंने इस प्रकार उरुग्वे को अपने इतिहास में सबसे सफल टीम के रूप में पछाड़ दिया है। यह Argentina का लगातार दूसरा Copa America खिताब भी है। इसके अलावा 2022 विश्व कप खिताब उन्होंने दोनों के बीच जीता था। यह Argentina के लिए एंजेल डी मारिया की आखिरी उपस्थिति भी थी। विंगर ने पिछले साल घोषणा की थी कि वह 2024 Copa America के बाद अपने शानदार अंतर्राष्ट्रीय करियर का अंत करेंगे। अपडेट नौ खेल। Nirma विश्वविद्यालय ने जीती रोबोट प्रतियोगिता रोबोकॉन India 2024। प्रौद्योगिकी संस्थान Nirma विश्वविद्यालय की टीम ने रोबोट प्रतियोगिता रोबोकॉन India 2024 जीती। दो दिवसीय कार्यक्रम नई दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में आयोजित किया गया था। यह कार्यक्रम प्रसार भारती और आईआईटी दिल्ली द्वारा आयोजित किया गया था। विजेता टीम अब वियतनाम के क्वांगनिन्ह में अंतर्राष्ट्रीय Asia Pacific broadcasting union Robocon 2024 में भारत का प्रतिनिधित्व करेगी। Pimpri Chinchwad college of engineering Pune ने प्रथम रनरअप स्थान हासिल किया, जबकि MIT world peace university Pune ने दूसरा रनरअप स्थान हासिल किया। इस आयोजन में 45 से अधिक कॉलेजों, संस्थानों और विश्वविद्यालयों के 750 से अधिक छात्रों ने भाग लिया। अपडेट 10 राज्य। अमित शाह ने मध्य प्रदेश के 55 जिलों में पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किया।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मध्य प्रदेश के सभी 55 जिलों के लिए प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का आभासी रूप से उद्घाटन किया था और दो तक भारत को एक विकसित देश बनाने के उद्देश्य के बीच नई शिक्षा नीति लाने में नरेंद्र मोदी की दूरदर्शिता की सराहना की। एनईपी के अनुरूप राज्य सरकार द्वारा शुरू किए गए इन कॉलेजों का उद्देश्य शिक्षा को रोजगारोन्मुखी बनाना है। इंदौर में अटल बिहारी वाजपेयी राजकीय कला एवं वाणिज्य महाविद्यालय में आयोजित मुख्य कार्यक्रम को संबोधित करते हुए, जिसे पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित किया गया है, शाह ने कहा कि छात्रों को एनईपी दस्तावेज जरूर डाउनलोड करना चाहिए क्योंकि यह उन्हें लीक से हटकर सोचना सिखाएगा।